कुंभ लग्न के लिए नौवें भाव में सूर्य, बुध और Ketu की युति का क्या परिणाम होगा? कुंभ लग्न के लिए नौवें भाव में सूर्य, बुध और Ketu की युति ऊर्जाओं का एक अनूठा मिश्रण बनाती है। नौवां भाव उच्च ज्ञान, आध्यात्मिकता, लंबी दूरी की यात्रा और गुरुओं या सलाहकारों के प्रभाव को नियंत्रित करता है। नौवें भाव में सातवें भाव के स्वामी के रूप में सूर्य न्याय और धर्म पर एक मजबूत ध्यान केंद्रित करता है। इस व्यक्ति में सत्य की खोज की ओर एक स्वाभाविक झुकाव हो सकता है और आध्यात्मिकता या दर्शन के मामलों में नेतृत्व के गुण प्रदर्शित कर सकता है। हालांकि Ketu की उपस्थिति पारंपरिक मान्यताओं से अलगाव पैदा कर सकती है, जिससे धर्म और आध्यात्मिकता के प्रति अपरंपरागत दृष्टिकोण हो सकता है। पांचवें और आठवें भाव के स्वामी के रूप में बुध बौद्धिक गहराई और विश्लेषणात्मक सोच जोड़ता है। Ketu के साथ यह अचानक अंतर्दृष्टि ला सकता है, लेकिन उच्च अध्ययन या विदेशी प्रयासों के बारे में निर्णय लेने में कुछ भ्रम भी पैदा कर सकता है। ये संयोजन पैतृक संबंधों के साथ संघर्ष या एक सच्चे मार्गदर्शक की खोज के रूप में प्रकट हो सकता है। ये पिछले जीवन की सीख से कर्म संबंध का सुझाव देता है। सूर्य और बुध को मजबूत करने जैसे उपाय ऊर्जा को संतुलित करने में मदद कर सकते हैं। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करें।